Hello friends, welcome to Literary Love. Channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो कभी मिस ना करें। साथ ही अब आप हमें फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे आयरिश पोएट W.B. Yeats की एक पोएम के बारे में जिसका नाम है The Wild Swans at Coole. इसे 1917 में पब्लिश किया गया था। ये पोएम 30 लाइंस की है जो कि 5 सेस्टेट्स यानी 6 लाइन स्टैंजा में बांटी गई है। हर सेस्टेट की राइमिंग स्कीम है A B C B D D. Friends, इस पोएम की थीम है नेचर और टाइम एंड एजिंग। यहाँ पर नेचर को बहुत ही ब्यूटीफुली डिस्क्राइब किया गया है। पोएट किस तरह स्वान्स को देखते हैं और आसपास की जो सीनरी है, जो ट्रीज़ हैं, जो वुडलैंड पाथ्स हैं, उन्हें बहुत ही ब्यूटीफुली डिस्क्राइब करते हैं। साथ ही यहाँ पर पोएट के थॉट्स को डिस्क्राइब किया गया है कि इन 19 ईयर्स में कितना कुछ बदल गया है और उनका उन स्वान्स को देखने का जो नज़रिया है वो भी बदल गया है। साथ ही वो अपने फ्यूचर के बारे में भी पोएट यहाँ पर सोचते हैं कि आगे चलकर इन स्वान्स का क्या होगा, वो अपना नया घर कहाँ पर बनाएंगे। फ्रेंड्स, W.B. Yeats एक आयरिश पोएट थे जिनका जन्म हुआ था 13 जून 1865 में और उनकी डेथ हुई थी 28 जनवरी 1939 में। उन्हें 1923 में नोबेल प्राइज़ फॉर लिटरेचर दिया गया था और उनकी फेमस वर्क्स में Sailing to Byzantium, Byzantium, Leda and the Swan, the Second Coming ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब पोएम पर आते हैं और इसे लाइन बाय लाइन रीड कर समझने की कोशिश करते हैं। The trees are in their autumn beauty, यानी ऑटम के मौसम चल रहा है और जो पेड़ हैं उनके पत्ते गिर गए हैं और इस ऑटम सीज़न में वो और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहे हैं। The woodland paths are dry, और जो वुडलैंड पाथ्स हैं यानी जंगल से जो रास्ते गुजरते हैं वो ड्राई हैं, सूखे हुए हैं। Under the October twilight the water mirrors a still sky, यानी अक्टूबर का महीना है और ट्विलाइट का समय है यानी शाम का समय है और जो पानी है इस लेक का वो बिल्कुल शांत है और ऊपर आसमान का रिफ्लेक्शन उस पानी में पड़ रहा है। Upon the brimming water among the stones, और जो पानी है जो कि किनारे पर पत्थरों के पास बह बह कर जा रहा है, वहाँ पर are nine and fifty swans, वहाँ पर टोटल 59 स्वान्स हैं यानी हंस हैं। यानी इस फर्स्ट स्टैंजा में पोइट जो है अपनी सराउंडिंग के बारे में बता रहे हैं कि अक्टूबर का मंथ है, ऑटम का सीज़न है और शाम का समय है और आसपास कई पेड़ हैं, जंगल हैं और जो सामने लेक है उसमें 59 स्वान्स हैं।
The nineteenth autumn has come upon me, यानी नाइनटीन ऑटम्स हो चुके हैं, नाइनटीन ईयर्स एक तरह से कहें तो बीत चुके हैं। Since I first made my count, जब मैंने पहली बार इन स्वान्स को गिना था तो उस दिन को नाइनटीन ईयर्स बीत चुके हैं। I saw before I had well finished, और मैंने देखा पूरी तरह से उन्हें काउंट करने से पहले मैंने देखा। All suddenly mount and scatter wheeling in great broken rings upon their clamorous wings. In three lines का मतलब है कि वो सभी अचानक से खड़े हो गए, माउंट कर हो गए यानी खड़े हो गए, और अपने पंखों को फैलाकर गोल गोल बिल्कुल सर्कल्स में हवा में उड़ गए, और जो उनके फेदर्स थे, उनके जो पंख थे, उनसे ज़ोरों की आवाज़ आ रही थी। क्लैमरस विंग्स यानी नॉइजी विंग्स थे, जब वो अपने पंखों को फड़फड़ा रहे थे तो ज़ोरों की आवाज़ आ रही थी। यानी पोएट यहाँ पर कह रहे हैं कि उन्होंने सभी स्वान्स को काउंट भी नहीं किया था, उससे पहले ही वो सभी स्वान्स जो थे वो टूटे हुए सर्कल्स में उड़ना उन्होंने शुरू कर दिया और उनके पंखों से ज़ोरों की आवाज़ें आ रही थीं। I have looked upon those brilliant creatures and now my heart is sore. यानी मैंने इन खूबसूरत क्रिएचर्स को, ये जो ब्यूटीफुल बर्ड्स हैं, मैंने उन्हें देखा है और अब मेरे दिल में एक दर्द है, मेरे दिल में एक हार्ट एक है। All's changed since I hearing at twilight, यानी सब कुछ बदल गया है जब मैंने पहली बार शाम के समय सुना था। The first time on this shore, पहली बार इस किनारे पर खड़े होकर। The bell beat of their wings above my head, उनके पंखों की फड़फड़ाने की आवाज़ जो कि बिल्कुल किसी घंटी के बजने की तरह थी। और ये आवाज़ कहाँ से आ रही थी? तो मेरे सिर के ऊपर से, यानी जो स्वान्स थे वो आसमान में उड़ रहे थे और पहली बार मैंने उनके पंखों की आवाज़ उसी वक्त सुनी थी। Trod with a lighter tread, और फिर मैं धीरे धीरे बिल्कुल छोटे कदमों से वापस लौट आया। तो यहाँ पर पोएट अपनी पास्ट को याद कर रहे हैं जब उन्होंने पहली बार इन स्वान्स को देखा था और उनकी आवाज़ों को सुना था। Unwearied still lover by lover, यानी इतना होने के बाद भी वो स्वान्स जो हैं वो अनवियरीड हैं, अभी तक थके नहीं हैं। और लवर बाय लवर यानी एक कपल में। They paddle in the cold companionable streams और क्लाइंब दी एयर, यानी कि जो स्वान्स हैं वो बिल्कुल एक कपल की तरह, दो स्वान्स इस ठंडी स्ट्रीम में, जो ठंडी लेक है या तो उसमें तैरते हैं, पैडल का मतलब हुआ तैरना, और क्लाइंब दी एयर या साथ मिलकर दोनों हवा में उड़ जाते हैं। Their hearts have not grown old, और उनके जो दिल हैं वो अभी तक बूढ़े नहीं हुए हैं। भले ही इन स्वान्स को काफ़ी एज हो गई है, लेकिन उनके जो हार्ट्स हैं वो अभी भी यंग हैं, अभी तक थके नहीं हैं।
Passion or conquest wander where they will attend upon them still. यानी उनकी लाइफ जो है वो अभी भी बिल्कुल पैशनेट है, डिज़ायर से भरी हुई है और उनके पास एक आज़ादी है, वो जहाँ जाना चाहते हैं वो वहाँ जाते हैं, उन्हें कोई रोक टोक नहीं है, उन्हें अपनी डिसीजंस के बारे में ज़्यादा सोचना नहीं पड़ता। But now they drift on the still water mysterious and beautiful. यानी मगर अभी जो हैं ये swans इस रुके हुए जो धीमे पानी है इसमें धीरे धीरे तैर रहे हैं और बहुत ही मिस्टीरियस लग रहे हैं और खूबसूरत लग रहे हैं देखने में। Among what rushes will they build, by what lake's edge or pool delight men's eyes. यानी कि वो कहाँ पर अपने नए घर बनाएंगे, किस पूल या किस लेक के, किस नदी के, झील के किनारे वो अपने नए घर बनाएंगे और किन लोगों की आंखों को डिलाइट करेंगे, किन लोगों को प्लेजर देंगे अपने प्रेजेंस से। कब? When I awake some day to find they have flown away. जब मैं किसी दिन उठूँगा और ये देखूँगा कि वो सभी swans जो हैं वो यहाँ से उड़कर कहीं दूर चले गए हैं। यानी पोएट जो है वो एक तरह से कहें तो इन स्वान से ही क्वेश्चन कर रहा है कि एक दिन अगर वो उठा और ये swans यहाँ पर नहीं होंगे तो पोएट उन्हें कहाँ ढूंढेगा। आखिर ये swans जो हैं ये उड़कर किस पूल के या किस नदी के पास जाकर के अपना नया घर बनाएंगे और किन ह्यूमंस की आइज़ को वो प्लेजर देंगे जो अभी पोएट को मिल रही हैं। फ्रेंड्स, इसी के साथ यहाँ पर ये पोएम ख़त्म होती है। पोएम में एक तरह से कहें तो पोएट जो है नेचर की बहुत तारीफ़ कर रहा है। इन swans को देखकर उसे बहुत ही ज़्यादा हैप्पीनेस फील होती है, एक तरह की मैच्योरिटी फील होती है और साथ ही यहाँ पर टाइम और एजिंग का यूज़ हुआ है। किस तरह 19 इयर्स बीत चुके हैं जब पहली बार पोएट ने इन swans को देखा था और साथ ही पोएट जो आने वाले फ्यूचर है उसके बारे में भी सोच रहा है कि आने वाले फ्यूचर में इन swans का क्या होगा। तो फ्रेंड्स, ये थी William Butler Yeats की poem The Wild Swans at Coole.